नमस्कार, Lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा फीस को लेकर के, बहुत हॉट टॉपिक है, कोर्ट मैरिज करने के लिए कितने फीस लगते हैं। और इसमें मैं यह भी बताऊंगा, 10 प्रश्नों को लूंगा जो अलग-अलग तरीके से फीस को लेकर के पूछा जाता है, उन दसों प्रश्नों का जवाब दूंगा। तो सबसे पहले आइए इन प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, कम से कम कितने फीस में कोर्ट मैरिज हो सकता है? दूसरा प्रश्न है, कोर्ट मैरिज में सरकारी खर्च कितना होता है? तीसरा प्रश्न है, कोर्ट मैरिज में हर किसी की फीस अलग-अलग क्यों है? चौथा प्रश्न है, कोर्ट मैरिज सस्ते में करना सही या जेन्युइन जगह से करना सही? पांचवा है, फीस कोर्ट मैरिज के बाद देना पड़ता है या पहले? छठा प्रश्न है, फीस की क्या कोई रसीद भी मिलती है? सातवां प्रश्न है, इस फी के अतिरिक्त क्या हिडन खर्चे भी होते हैं? आठवां प्रश्न है, क्या 2024 की फीस डबल होने वाली है? नौवां प्रश्न है, ऑनलाइन फीस पे करने पर पकड़ा तो नहीं जाऊं, जाऊंगा? और दसवां प्रश्न है, कोर्ट मैरिज के बाद भी क्या कोई खर्चा होता है? तो दोस्तों, सबसे पहला प्रश्न है, कम से कम कितने फीस में कोर्ट मैरिज हो सकता है? ये बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है। देखिए, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले आपको समझना यह है कि कोर्ट मैरिज आप किस एक्ट के मुताबिक कर रहे हो, कोर्ट मैरिज में कौन-कौन से प्रोसेस को कर रहे हो, खाली रिचुअल हो रहा है या फिर आप मैरिज का रजिस्ट्रेशन भी करा रहे हो, खाली मंदिर में शादी कर रहे हो या फिर कोर्ट में रजिस्टर्ड करा रहे हो, एफिडेविट भी करवा रहे हो, इंटीमेशन भी करवा रहे हो, आपका काम क्या हो रहा है उसी से फीस डिसाइड होता है। तो कम से कम आप अगर पूछे कि कोर्ट मैरिज कितने में हो सकता है, यानी मैं कोर्ट मैरिज ना बोल करके अगर केवल मैरिज बोलूं कि कम से कम कितने में आपका मैरिज हो सकता है, तो Lead India की गारंटी ले सकता हूं कि कम से कम आपका मैरिज 11,000 में भी हो सकता है। और 11,000 से लेकर के ऊपर में जो जो सर्विसेज आपके ऐड होते जाएंगे उसके हिसाब से कोर्ट मैरिज आपका हो सकता है। 11,000 से आप रिचुअल को परफॉर्म करा सकते हैं और उससे आपका काम हो सकता है। हालांकि वहीं पर कई दूसरे लोग होते हैं जो कि अनाप शनाप फीस आपको बता सकते हैं। कुछ लोग होते हैं जो कम फीस भी बता सकते हैं और कम फीस बताने का पर्पस ये होता है कि आप किसी तरीके से उनके पास पहुंच जाएं और उसके बाद से वो आपके साथ में आपको ब्लैकमेल करें और फिर आपसे पैसे ले लें। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जो फीस Lead India चार्ज करती है वो बिल्कुल जेन्युइन होता है और आपसे किसी भी तरह का कोई हिडन एक्सपेंस नहीं लिया जाता है। तो दूसरा प्रश्न है कि कोर्ट मैरिज में सरकारी खर्च कितना होता है। तो मैं आपको बताऊं कि कोर्ट मैरिज करने में जो सरकारी खर्च होता है वो सौ रुपये से शुरू होकर के दो हज़ार तक होता है, यानी कि कहीं कहीं पर सौ रुपये भी होते हैं, कहीं कहीं पर पाँच सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार होता है। तो सरकारी खर्च तो यही होता है, लेकिन सरकारी खर्च के अलावा डॉक्यूमेंट को रेडी कराना, डॉक्यूमेंट को रेडी कराने के अलावा अन्य मिसलेनियस एक्सपेंसेस जैसे रिचुअल को परफॉर्म करा रहे हैं वो एक्सपेंसेस हो जाते हैं, वकील साहब के एक्सपेंसेस हो जाते हैं। मीनवाइल थोड़ा काम को फास्ट कराने के लिए हो सकता है कि कुछ और जो जरूरी खर्चे हों वो करने पड़े, वो भी हो जाते हैं। तो नॉर्मली सरकारी खर्च इतना ही होता है जो मैंने आपको बताया है। तीसरा प्रश्न है कि कोर्ट मैरिज में हर किसी की फीस अलग-अलग क्यों है? देखो, हर किसी को आप किसको कंसीडर कर रहे हो, यानी कि अगर आपने चार जगह इंक्वायरी किया है तो चार जगह से अलग-अलग फीस आपको मालूम चल रहा है। सबसे पहला प्रश्न आपके मन में यह होना चाहिए कि ये चार लोग आपको मिले कैसे, उनका बैकग्राउंड क्या है, आपने उसको चेक किया या नहीं किया। मान लीजिए कि कोई ऐसी संस्था है जो आज ही शुरू हुई, जिसमें केवल एक व्यक्ति काम कर रहे हैं, वो कुछ भी एक अमाउंट आपसे मांग सकते हैं जो बहुत कम या बहुत ज्यादा हो सकता है, अलग-अलग क्लाइंट से अलग-अलग चार्ज कर सकते हैं। तो बहुत लोग ऐसे होते हैं जो ये सोचते हैं कि अभी-अभी मैंने कोर्ट मैरिज कराने के लिए शुरू किया है तो कम पैसे में कराऊं ताकि ज्यादा से ज्यादा क्लाइंट आ जाए, लेकिन डेफिनेटली उनकी सर्विसेज में और मैरिज के बाद के सर्विसेज में बहुत फर्क होता है, डॉक्यूमेंट्स में कई लूप होल्स होते हैं। तो चूंकि अलग-अलग लोग इन्वॉल्व होते हैं, अलग-अलग उनकी क्वालिटी, अलग-अलग क्रेडिबिलिटी होती है, इसी वजह से सभी लोग अलग-अलग फीस बताते हैं। आपको अपने दिमाग से सोचना चाहिए कि कहां से जाकर के आप शादी करें। लोकल शर्ट पहनना है या किसी ब्रांडेड कंपनी का शर्ट पहनना है, लगभग मिला करके देखेंगे तो क्वालिटी एक ही हो जाती है। लोकल बहुत जल्दी घिस जाता है, ब्रांडेड शर्ट का जो लाइफ होता है वो लंबा होता है। तो इसलिए शादी तो पूरी जिंदगी निभानी होती है, सही जगह से करना चाहिए। चौथा प्रश्न है, कोर्ट मैरिज सस्ते में करना सही या जेन्युइन जगह से करना चाहिए? अब ये बहुत अच्छा प्रश्न मैं इसको इसलिए मानूंगा कि कोर्ट मैरिज सस्ते में करना सही या जेन्युइन जगह से करना सही, यानी आप ये मान रहे हैं कि जो सस्ता है वो जेन्युइन नहीं है। अब आपके प्रश्न में ही आपका जवाब छिपा हुआ है कि सस्ते के चक्कर में ये कोई आप सब्जी खरीदने नहीं जा रहे हो, कोई बात नहीं, अगर एक आलू सड़ा हुआ मिलेगा उसको निकाल के फेंक देंगे, बाकी तो ठीक रहेंगे। आप शादी करने जा रहे हो, अगर एक स्टेप भी गलत हो गया तो जिंदगी भर पछताना पड़ेगा और जिंदगी भर उसका नुकसान उठाना पड़ेगा। तो सस्ते और महंगे के चक्कर में ना पड़ें। सबसे ज्यादा जरूरी है कि ये चेक करें कि जेन्युइन जगह कौन सा है जहां पे जाके कोर्ट मैरिज करना चाहिए और जेन्युइन जगह से ही कोर्ट मैरिज करना चाहिए। पांचवा प्रश्न है कि फीस कोर्ट मैरिज के बाद देना पड़ता है या पहले? यह भी अपने आप में एक बहुत इंटरेस्टिंग प्रश्न है, क्योंकि कोर्ट मैरिज करने के बाद आपको फीस देना पड़ेगा या पहले? मैं आपको बताऊं कि कोर्ट मैरिज करने के बाद आपको सभी फीस देने पड़ेंगे ऐसा तो नहीं मुमकिन होता है। हाँ, ये होता है कि कुछ पैसे आपको पहले दे सकते हैं और कुछ आप बाद में दे सकते हैं, क्योंकि जब आप फीस पे करते हो तभी तो प्रोसेस होता है। तो ये डिपेंड करता है सिचुएशन पे। ऐसा भी होता है कई बार कि कोई कपल बहुत कंफर्टेबल नहीं होते हैं तो टोटल फीस ही बाद में देते हैं, ऐसा भी होता है। और नॉर्मली आइडियल तरीका ये होता है कि आप कुछ पहले पे कर दें और कुछ बाद में पे कर दें, ये सबसे बेस्ट तरीका होता है। छठा प्रश्न है कि फीस की क्या कोई रसीद भी मिलती है? तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि फीस की रसीद Lead India से तो जरूर मिलती है। Lead India से कैसे मिलती है? क्योंकि Lead India में आप जो भी अमाउंट पे करते हो वो आपके प्रोफाइल में जाकर के दिखता है। आपका जैसे आप हमारे पास बुकिंग कराते हैं, lead India dot law के वेबसाइट पे आपकी एक प्रोफाइल क्रिएट होती है जिसको केवल आप अपने यूजर आईडी पासवर्ड के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। वहां पे आपने हमें क्या फीस पे किया है उसका पूरा डिटेल मिल जाता है। आपके जो भी काम है, जो कोर्ट मैरिज है, उस पे हमने अब तक क्या-क्या काम किया है वो भी आप वहां पे देख सकते हैं। सारा detail lead India dot law के वेबसाइट पे मिल जाता है। बाकी लोग रसीद देते हैं या नहीं देते हैं इसके बारे में मैं कह नहीं सकता, लेकिन मैं ये बता सकता हूं 99% लोग नहीं देते हैं कोई रसीद। सातवां प्रश्न है कि इस फी के अतिरिक्त हिडन खर्चे भी होते हैं क्या? मैं ये बात Lead India के संदर्भ में कह सकता हूं कि जो फीस हम आपको कम्युनिकेट करते हैं उसके अलावा कोई भी हिडन खर्चा नहीं होता है। कुछ भी ऐसा नहीं होता है जो हिडन हो। जब आप मैरिज करने के लिए पहुंचे उस वक्त आपको बताया जाए और आपको मजबूर किया जाए कि अगर आपने ये पेमेंट नहीं किया तो आपका कोर्ट मैरिज होगा ही नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। कोर्ट मैरिज का जो फीस होता है वो पहले से आपको बताया जाता है, क्या-क्या ऑप्शनल है वो भी बताया जाता है और क्या-क्या मैंडेटरी है वो भी बताया जाता है। जो ऑप्शनल होते हैं वो आपको चूज करना होता है, अगर आपको लगे तो आप ले सकते हैं, नहीं लगता हो तो आप मना कर सकते हैं, लेकिन आपकी कोर्ट मैरिज उस केस में होती जरूर है। तो इसलिए Lead India के पास में कोई भी हिडन एक्सपेंस नहीं होते। बाकी लोगों के पास में हिडन एक्सपेंस होते हैं, ऐसा मैंने सुना है। अगर आप कहीं और जा रहे हैं तो एक बार वेरीफाई कर लीजिए, तभी आप जाइए। आठवां प्रश्न है कि क्या 2024 में फीस डबल होने वाली है? ये ब-, ये सवाल क्यों आया किसी कपल के दिमाग में, मेरे को समझ नहीं आया कि क्यों ये सवाल उन्होंने भेजा है। तो मैं आपको बताऊं कि 2024 में कोर्ट मैरिज की फीस डबल होने वाली है, तो इसको हम अलग-अलग पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। पहला पार्ट है कि क्या जो गवर्नमेंट की फीस है वो डबल होने वाली है, तो गवर्नमेंट की फीस स्टेट वाइज होती है। कोई भी स्टेट हो सकता है कि डबल कर लें, ऐसी पूरी संभावना है कि वो डबल कर भी सकते हैं। जो उनका बेसिक फीस होता है उसको डबल कर सकते हैं। इसके अलावा वकीलों का या फिर अन्य एक्सपेंसेस का जो फीस होता है उसको डबल करने का कोई रीजन मुझे समझ में नहीं आ रहा है। मुझे नहीं लगता कि बाकी कोई फीस डबल होगा। अगर ऐसा होता है तो ज़रूर उसके बारे में Lead India से कांटेक्ट करिए, एक बार वेरीफाई कर लीजिए, उसके बाद ही आप कहीं और कंफर्म कीजिए अपने मैरिज के बारे में। नाइन्थ प्रश्न है कि ऑनलाइन फीस पे करने से पकड़ा तो नहीं जाऊंगा। ये सवाल जिसके भी दिमाग में आया है, जिस कपल ने भी एक सवाल इस सवाल को पूछा है, मैं बोलूंगा आप बहुत स्मार्ट हैं, क्योंकि ऑनलाइन फीस पे करने के दौरान आपको ये पता चल जाता है कि आपने ये जो फीस है कब, कहां और किसको पे किया है, तो इससे आपके लोकेशन को ट्रैक किया जा सकता है। लेकिन आपको मैं यह भी बता दूं कि किसी को भी ये अथॉरिटी नहीं होती है कि आपके बैंक का डिटेल किसी को मालूम चल सके। इवन पुलिस वाले भी बैंक जाकर के आपके ट्रांजैक्शन का डिटेल नहीं ले सकते हैं। लेकिन अगर कोई बहुत ही बड़ा अपराध हो जाता है उस केस में ट्रांजैक्शन के डिटेल से अपराधियों को पकड़ा जाता है। कपल के मामले में ऐसा नहीं होता है। आप ऑनलाइन फीस पे कर सकते हैं, पूरी तरह से सेफ होता है, उसको ट्रैक नहीं किया जाता है। दसवां प्रश्न है, कोर्ट मैरिज के बाद भी क्या कोई खर्चा होता है? तो मैं आपको बताऊं कि कोर्ट मैरिज के बाद डेफिनेटली आपको अपना परिवार चलाने में खर्चा तो करना ही पड़ेगा। पहले आप बैचलर थे, अब शादीशुदा हो गए, वो खर्चा होता है। इसके अलावा अगर आप अपने मैरिज से संबंधित कोई खर्चा पूछ रहे हैं तो वो सब डिपेंड करता है कि उसके बाद से कोर्ट मैरिज करने के बाद से स्थिति क्या बनी है। क्या कोर्ट मैरिज करने के बाद से आपके पेरेंट्स या लड़की के पेरेंट्स आपको बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रहे हैं और आपको दर दर भटकना पड़ रहा है, तो हो सकता है कि हमें प्रोटेक्शन के लिए जाना पड़े। हो सकता है कि हम हाई कोर्ट जाएं, हाई कोर्ट से ना बात बने तो सुप्रीम कोर्ट जाएं। यानी जिस तरह की स्थिति पैदा होती है उस स्थिति के अनुसार काम किया जाता है। तो ये अभी अनुमान नहीं लगाया जा सकता कि कोर्ट मैरिज के बाद क्या खर्चा होता है। सब कुछ सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। अगर सब कुछ नॉर्मल तरीके से हुआ तो कोई खर्चा नहीं होता है। तो दोस्तों उम्मीद है इन 10 प्रश्नों के जवाब से आपको फीस से रिलेटेड जो सवाल आपके मन में आते होंगे आपके आपको उनका जवाब मिल गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.